तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 28 मार्च 2020 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज का दिन शनि ग्रह की शुभ दृष्टि के कारण 12 में से 5 राशि वालों के लिए खास रहेगा। तो इन 5 राशियों में आज है मेष, मिथुन, कर्क, तुला और वृश्चिक राशि वाले लोग। वहीं अन्य 7 राशि वालों को आज दिन भर संभल करके कार्य करना होगा। तो आज चैत्र मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज का दिन मान है 12 घंटा 21 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के पंद्रह मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के सैंतीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत भरणी नक्षत्र से होगी और आज विष्कुंभ एवं प्रीति नाम के दो योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण मेष राशि में होगा और आज का शुभ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के एक मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के इक्यावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। तो इस शुभ मुहूर्त में आप किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत कर सकते हैं या कोई नई नई वस्तु की खरीदारी आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल छह बज के सोलह मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल सात बज के चौपन मिनट तक अशुभ समय रहेगा। तो इस समय अवधि में आप कोई भी शुभ व नया कार्य करने से बचें। और आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल नौ बज के बीस मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल दस बज के तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो इस दौरान किसी भी प्रकार का लेन देन या किसी प्रकार की खरीदारी आपको नहीं करना चाहिए और इस अवधि में आपको किसी को भी धन, वस्तु आदि उधार में नहीं देना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा भी करने से बचें। यदि यात्रा करना अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है शनिवार का दिन है जो भगवान शनि देवता को समर्पित है। तो शनि देवता के निमित्त आज श्रद्धापूर्वक उनकी पूजा आराधना करने से या कोई खास उपाय करने से दुख, संकट व समस्याओं का सामना हमको नहीं करना पड़ता है और शनि देवता का शुभ आशीर्वाद मिलता है। तो आज आपकी जन्म राशि के अनुसार शनि ग्रह से संबंधित कुछ खास व सरल से उपाय आपको हम बताएंगे, जिससे आपके बिगड़े हुए काम बनेंगे और कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलती रहेगी।
तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप स्वयं से प्रेरित होकर के, उत्साहित होकर के हर परिस्थिति में अपना कार्य संपन्न कर पाएंगे। आज आत्मविश्वास का स्तर काफ़ी अच्छा रहेगा। कार्य के प्रति आपके अंदर ललक तथा समर्पण के कारण आज आप अपने सभी कार्यों को अच्छे से कर पाएंगे और सहकर्मियों को भी मात दे पाएंगे। आज आपका शाम काफ़ी अच्छी रहेगी, मित्रों के साथ समय अच्छे से व्यतीत कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आप अपने आसपास के वातावरण का आनंद ले पाएंगे और कोई काम भी ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। फिर भी हो सके तो गत समय से टाले हुए बकाया कार्यों को पूरा करने का प्रयत्न आपको करना चाहिए। काम करने के तरीके में थोड़ा सा फेरबदल करके आप अच्छे क्षणों का आनंद ले पाएंगे और सभी कार्यों को अच्छे से संपन्न भी कर पाएंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज सास ससुर के साथ किसी भी बात को लेकर विवाद हो सकता है या किसी भी वयोवृद्ध बुजुर्ग व्यक्ति के साथ आपका विवाद हो सकता है, इसलिए विनम्र बने रहें। लेकिन दाम्पत्य रिश्ते की भलाई के लिए अपने जीवन साथी पर विश्वास आपको करना चाहिए। किसी तीसरे व्यक्ति की बात में आपको नहीं आना चाहिए, वरना किसी गलत फहमी का आप शिकार हो सकते हैं। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप शेयर मार्केट में निवेशक हैं तो इसमें आपको रिटर्न्स तो मिल पाएंगे, लेकिन जो रिटर्न है लघु रूप में आपके लिए रहेंगे। कुल मिलाकर के यदि देखा जाए तो इस समय आर्थिक दृष्टिकोण से आपको बहुत ही संभल करके चलने की आवश्यकता रहेगी। आम के आपके काम की जो गति रहेगी काफ़ी धीमी रहेगी, आय के साधन थोड़े से कमज़ोर रह सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखने के लिए आपको पौष्टिक आहार लेने की आवश्यकता रहेगी, जिससे शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर में पूर्व दिशा में शनि देवता के निमित्त तेल का दीपक जलावें और शनि देवता की प्रतिमा अथवा चित्र का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें और शनि देवता को लोहे का टुकड़ा अर्पण करें और काले उड़द अर्पण करें। शमी पत्र ग्यारह की मात्रा में चढ़ावें, कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको अपने कार्यस्थल पर कई अवसर मिल पाएंगे, इनका लाभ आपको अवश्य उठाना चाहिए। आप अपने साथियों के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। वित्तीय रूप से यह समय अभूतपूर्व समय रहेगा।
आपको आमदनी भी अच्छी प्रकार से प्राप्त हो सकेगी। अपनी कल्पना की उड़ान को इस समय मुकाम तक ले जाने में आपको अच्छी सफलता मिल पाएगी या कोई रुका हुआ कार्य भी इस समय आप संपन्न कर पाएंगे। आपके कार्य की गति थोड़ी सी धीमी रहेगी, लेकिन आर्थिक रूप से आप काफ़ी समृद्ध रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दबाव को अपने ऊपर हावी बिल्कुल नहीं होने दें, निराशा को किसी भी स्तर पर आपको प्रभावित नहीं करने दें। यदि आपको क्रोध आ रहा है तो आज आपको अपने मन को परिवर्तित कर लेना चाहिए, चाहे जो भी हो आज खर्चों पर लगाम बनाए रखना आपके लिए ठीक रहेगा। कार्य अपनी अंतःवृत्ति के अनुसार आपको करना चाहिए जिससे कि आपको उसमें सफलता मिले और लाभ की प्राप्ति हो। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो किसी मित्र की मदद से आप इस समय किसी विशेष व्यक्ति से बात कर सकते हैं जिससे आप पहले बात करने की कोशिश लंबे समय से कर रहे थे। आज दाम्पत्य जीवन की यदि हम बात करें तो दाम्पत्य जीवन वैसे आपका सामान्य ही रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अपने धन का संचय आपको कैसे करना है, यह हुनर आज आपको सीखना अति आवश्यक है। इस हुनर को सीख करके आप धन बचा पाएंगे, सेविंग अच्छे से कर पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको वैसे शुभ फलों की प्राप्ति अवश्य होगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज हो सकता है कि मौसम संबंधी छोटी मोटी समस्याएं आपको खड़ी हो जाए, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें, सतर्क रहें, स्वच्छता पवित्रता का ध्यान रखें और नियमित दिनचर्या का पालन करें जिससे कि आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा में शनि देवता के निमित्त तेल का दीपक जलावें और शनि देवता की प्रतिमा, चित्र अथवा मूर्ति का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें। नीला पुष्प अवश्य चढ़ावें, शमी पत्र उपलब्ध हो तो वह चढ़ावें, काले वस्त्र अर्पण करें और थोड़े से उड़द चढ़ा करके, श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको व्यवस्थित होने के लिए स्वयं को उत्साहित रखना चाहिए, आत्मविश्वास को बढ़ाए रखना चाहिए। बहुत से काम आपके बकाया हैं, उन सभी को व्यवस्थित करके आप उन्हें दक्षता दक्षता से पूरा कर पाएंगे। और आज आप परिवार को प्राथमिकता देंगे तो बहुत ही बेहतर रहेगा। ग्रहों की युति आपको ऊर्जा से भरपूर रख रखे रहेगी, क्योंकि यह युति आपकी कामनाओं को बदल सकती है और आपकी इच्छाओं को पूर्ण कर सकती है।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि वर्तमान में जब आप संघर्ष संघर्ष ज़्यादा कर रहे हैं और ऐसा महसूस कर रहे हैं, तब भी आपको बेहतर भविष्य का सपना देखना बंद नहीं करना चाहिए। यानी अपने लक्ष्यों को देख करके आपको काम की प्लानिंग करना चाहिए। कुछ अभूतपूर्व हासिल आपको करना चाहिए। आज घूमना फिरना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, यात्रा करना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। आज आपको अपने जीवन के में तारजी, ताजगी और ऊर्जा लाने का प्रयत्न करना चाहिए, सकारात्मक विचारधारा बनाए रखना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जो लोग लंबे समय से संबंधों आदि के चक्कर में पड़े हैं, उनको कोई उपहार आदि आज मिल सकता है। इसके अलावा विवाहित जातकों के जीवन में संवादहीनता के चलते समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए प्रेमपूर्ण व्यवहार करें तो घर परिवार का माहौल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और इससे आपको सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति होगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो दूसरे लोग आपसे काफ़ी ज़्यादा समय की मांग कर सकते हैं। उनसे किसी भी तरह का वादा करने से पहले आपको देखना चाहिए कि आपका स्वयं का काम उनसे प्रभावित नहीं हो। साथ ही वे आपकी उदारता और सहृदयता का गलत फायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं, इसलिए आज आपको अपने व्यवहार में थोड़ी सी सतर्कता बरतना होगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने स्वास्थ्य के प्रति आप विशेष रूप से आज सतर्क रहें और जो लोग 50 की उम्र के पार कर चुके हैं उन्हें अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता के निमित्त तेल का दीपक जलावें और शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें, गुलाबी पुष्प अर्पण करें, काला वस्त्र उन्हें अर्पण करें और शमी पत्र उपलब्ध हो तो 21 की मात्रा में चढ़ावें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के बीज मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने परिवार के सदस्यों को पूर्ण समर्थन व सहयोग दे पाएंगे जब उन्हें इनकी सबसे अधिक आवश्यकता रहेगी। आपके विचार और शैली आपके सहकर्मियों से मेलजोल खाएंगे, जिससे कार्यस्थल पर काम बेहतर तरीके से कर पाएंगे और आपकी कर्मठता का फल आपको अच्छे से मिल पाएगा। आज आपको भविष्य के लिए तैयारी करने और रणनीति बनाते हुए स्वयं को तैयार रखना चाहिए। भविष्य के लिए प्लानिंग बना, बनाना आपके लिए काफ़ी फायदेमंद आज रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आर्थिक रूप से पैसे खर्च करते समय सतर्कता बरतना चाहिए। एकदम से प्रभावित होकर के विलासितापूर्ण वस्तुओं पर अपने परिश्रम से कमाया हुआ धन आपको व्यय नहीं करना चाहिए। आप एक शानदार परिणाम प्राप्त करने के लिए तैयार रहें, लेकिन ढिलाई नहीं बरतें। कड़ी मेहनत अपनी जारी रखें और धैर्यपूर्वक अपने काम को जिस स्थिति में आप कर रहे हैं उसमें आप करते रहें।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने मन मुटावों को दूर करने के लिए आपको किसी ऐसी जगह जाना चाहिए जहां आपके मन को सुकून मिले। वैसे आपके वैवाहिक जीवन के लिए यह समय थोड़ा सा कठिन हो सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो करियर के लिहाज से यह समय आपके लिए काफ़ी अच्छा फायदेमंद रहेगा, लेकिन इसके बावजूद भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। आर्थिक जीवन के लिए यह समय आपके लिए समस्या कारक हो सकता है, इसलिए हो सके तो आर्थिक तालमेल अपना बनाए रखें और खर्चों पर थोड़ा सा नियंत्रण बरतें। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो परिवार के किसी सदस्य की सेहत में आज खराबी आ सकती है, उनके स्वास्थ्य को लेकर आपको चिंता हो सकती है, तो पारिवारिक सदस्यों की सेहत का विशेष ध्यान दें। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए आटे का, तेल का एक दीपक जलावें और शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें, नीला पुष्प अर्पण करें, काले वस्त्र उन्हें अर्पण करें और एक लोहे का टुकड़ा अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें और हो सके तो ग्यारह समी पत्र उनको अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। बैठ करके शनि देवता के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जो है त्रुटिहीन संचार कौशल, शानदार जुनून के साथ आप अपनी नौकरी या कार्य क्षेत्र में अद्भुत काम कर पाएंगे। यदि आप घर पर वह कार्य कर रहे हैं तो अच्छे से काम कर पाएंगे। पर्यवेक्षकों के अलावा ग्राहकों से आपको सम्मान, प्रशंसा प्राप्त हो सकेगी। अपने इस जुनून को आप बनाए रखें और आने वाले समय में आपको कई पुरस्कार व सम्मान की प्राप्ति हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। ग्रहों की स्थिति मनोरंजन के लिए काफ़ी अनुकूल नहीं कही जा सकती है। आपको इस समय अवकाश के बजाय काम व्यवसाय के लिए अपना समय समर्पित करना चाहिए। साथ ही आपको शांत बना रहना चाहिए। अपने काम को प्रभावी ढंग से आपको पूरा करना चाहिए। सोशल मीडिया के माध्यम से आप अपने काम को घर पर ही कर सकते हैं। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपके निजी जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। आज आपको दाम्पत्य जीवन में कुछ सतर्कता भी बरतना होगी, जैसे कि व्यवहार से किसी को आपके व्यवहार से ठेस नहीं पहुंचे या आपकी बात से किसी परिवार के सदस्य को ठेस नहीं पहुंचे। आज वाणी में विनम्रता आपको बनाए रखना अति आवश्यक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जिस किसी कार्य क्षेत्र में आप रहेंगे उसमें आपको धन की वृद्धि की संभावना बन रही है। वहीं दूसरी ओर यदि आप अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए किसी बैंक या निजी संस्था से लोन आदि के लिए आप, आपने यदि आवेदन किया है तो उसमें आपको निराशा भी हाथ लग सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो ऐसी संभावना है कि आपके किसी प्राइवेट पार्ट में किसी प्रकार की एलर्जी हो सकती है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आज आपको विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। विशेष करके स्वच्छता का ध्यान रखें और नियमित दिनचर्या का आप पालन करें, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में तेल का दीपक जलावे शनि देवता के निमित्त और शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का श्रद्धा पूर्वक गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, काला वस्त्र उन्हें अर्पण करें, नीले पुष्पों की माला अर्पण करें और ग्यारह की मात्रा में शमी पत्र उपलब्ध हो जाए तो ग्यारह की मात्रा में उन्हें अर्पण करें, मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धा पूर्वक उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अत्यधिक परिश्रम करेंगे और अपेक्षाओं से अधिक कार्य करके दिखा पाएंगे। यह समय पेशेवर प्रयासों के लिए अच्छा होने की ओर अग्रसर रहेगा और यदि आप किसी संगठन आदि के लिए काम करते हैं तो आप पदोन्नत होने की उम्मीद कर सकते हैं, उसमें आपकी पदोन्नति हो सकेगी, मान सम्मान की प्राप्ति के योग रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप स्वयं को ऊर्जावान बनाए रखें, वातावरण में परिवर्तन लाएं, इससे आपको अपने व्यक्तित्व की पहचान और सुधार करने में का अवसर मिलेगा। अपनी इंद्रियों को जागृत करने के लिए खुद के लिए समय अवश्य निकालें, अपनी भावनाओं को नियंत्रण में रखने का प्रयत्न अपना जारी रखें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिस्थितियां आपके लिए सकारात्मक परिणाम देने वाली होगी, क्योंकि इस समय आप अपने रिश्तों को परख पाएंगे और आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद खड़ा हो सकता है, इसलिए छोटी मोटी बातों को आज आपको वैसे नज़रअंदाज कर देना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन व्यावसायिक रूप से फायदेमंद तथा संतुष्टि वाला हो सकता है। व्यापारी वर्ग को लाभ के योग रहेंगे तथा वेतन भोगी को तरक्की के योग रहेंगे। जो भी काम आप वर्तमान में कर रहे हैं उसमें आपको संतुष्टि रहेगी, चाहे घर में काम कर रहे हो चाहे बाहर उस काम को आप कर रहे हो, उसमें आपको संतुष्टि की अनुभूति होगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अपने शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष आपको ख्याल रखना चाहिए। मौसम संबंधी छोटी मोटी परेशानियां आपको हो सकती है। खान पान पर संयम रखें, स्वच्छता पवित्रता का ध्यान रखें, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए तेल का दीपक जलावें और शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करें। 21 की मात्रा में शमी पत्र उपलब्ध हो जावे तो चढ़ावे या नीले पुष्प की माला या नीला पुष्प अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के नाम मंत्रों का यथाशक्ति उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आमतौर पर आप अपने दम पर रहना पसंद करते हैं, लेकिन इस समय आप दूसरों की मदद ले सकते हैं, इसमें कोई बुराई आपके लिए नहीं रहेगी। विभिन्न अवसर आपके रास्ते में आएंगे, उनमें से कुछ बहुत ही आकर्षक साबित हो सकते हैं। आप अपने लाभ के लिए उनमें से कुछ का दोहन करने में सक्षम भी हो पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने संपर्कों से स्वयं ही आप मिलें, सुनिश्चित करें कि आप अपने साथी के साथ किसी भी विवाद में नहीं पड़ें। आज अपने आप को सशक्त बनाने के कारण आपकी कल्पनाएं, प्रभाव, नकदी और संबंध में आपकी भाव, भय मुक्त भावनाएं आपको प्रकट करेगी। इससे आपको काफ़ी लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज अपने जीवन साथी के ऊपर किसी प्रकार का शक हो सकता है। ऐसी स्थिति में शक को या किसी गलत फहमी को दूर करना आपकी प्राथमिकता होना चाहिए। आज प्रेमपूर्ण व्यवहार करना या कोई उपहार देना आपके जीवन साथी के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे घर परिवार का माहौल आपके लिए खुशनुमा बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपका आर्थिक पक्ष ऊपर नीचे हो सकता है। एक और धन जाएगा तो दूसरी ओर से धन खर्च ज़्यादा भी हो सकता है। वहीं कैरियर क्षेत्र या व्यापार क्षेत्र से आमदनी थोड़ी सी कम रहेगी, जिसके बारे में पहले ही से ही आप सोच रहे थे वह आमदनी आपकी कम हो जाएगी। इसलिए आज आपको धीमी गति से अपने काम को अंजाम देना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें, यदि आपको किसी प्रकार की एलर्जी आदि की समस्या है तो अपनी डाइट का विशेष ध्यान रखें और शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आप सतर्क रहें। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए आटे का, तेल का दीपक जलावें। शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक यथाशक्ति पूजन कर लेवें। मिठाई का भोग अर्पण करें और एक काला वस्त्र भी अर्पण करें और शमी पत्र ग्यारह की मात्रा में अर्पण करें यदि उपलब्ध हो तो, नहीं तो नीला पुष्प अर्पण करें। श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपका विनम्र उदार स्वभाव इस समय दूसरों को प्रभावित कर पाएगा।
और वे मार्गदर्शन और सहायता के लिए आपकी ओर देखेंगे। आप अपनी पूरी क्षमता से काम कर पाएंगे और अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकेंगे। वहीं दूसरों को प्रेरित भी कर पाएंगे। आप अपने काम में तल्लीन रहें, रहेंगे। मन लगा करके अपने काम में आप सफल भी, सफलता भी प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अपने अवचेतन व्यक्तित्व के द्वारा लिए गए संकेतों के आधार पर आपको इस अवसर के अनुसार काम करना चाहिए। अवचेतन मन को सुनना आपके लिए काफ़ी लाभ, लाभदायक रहेगा, क्योंकि आपको वहां से कोई सकारात्मक तरंगे प्राप्त हो सकती है या अच्छे लाभ की आपको प्राप्ति हो सकती है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज साथी से प्रेमपूर्ण व्यवहार करें, अन्यथा आपके रिश्तों में कड़वाहट हो सकती है। किसी भी सूरत में संवाद अपना जारी रखें। यदि आप सिंगल हैं तो किसी कॉमन फ्रेंड के जरिए आप अपने होने वाले पार्टनर से मुलाकात कर पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके जो खर्च है पिछले समय की अपेक्षा बढ़ने वाले हैं। आर्थिक प्रबंधन से आप इन खर्चों पर काबू पा पाएंगे। आपके खर्च का अधिकांश हिस्सा आपकी सेहत पर खर्च हो सकता है, इसलिए आज आवश्यक वस्तुओं पर आप खर्च करें तो ठीक रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज अपने स्वास्थ्य को दुरुस्त बनाए रखने के लिए तली भुनी चीज़ों का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए, वरना पेट से संबंधित कोई समस्याएं आपके लिए खड़ी हो सकती है। इसलिए स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें तो आपके लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में आटे का तेल का दीपक जलावें। शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध, पुष्प, अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। ऋतुफल, मिठाई और बेसन से बनी हुई वस्तुओं का भोग उन्हें अर्पण करें और काला वस्त्र भी अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके ग्यारह की मात्रा में शमी पत्र उपलब्ध हो तो चढ़ावें, नहीं तो नीला पुष्प अर्पण करें। कर्पूर से उनकी आरती उतार करके शनि देवता के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यह समय उद्योग के लिए उत्कृष्ट मजबूत संपर्क क्षेत्र विकसित करने के लिए उपयुक्त समय रहेगा, क्योंकि यह आपको जबरदस्त रूप से विकसित करने में काफी मदद कर पाएगा। आज का समय मित्रों के साथ भी अच्छे से आप व्यतीत कर पाएंगे। घर परिवारजनों का भी सहयोग समर्थन मिलने के कारण काम को आप अच्छे से संपन्न कर पाएंगे। आप यदि घर पर ही रहकर किसी काम को करना पसंद करते हैं तो उसमें भी अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि सपने वैसे आपके लिए ठीक रहेंगे। अपने सपनों को या अपने लक्ष्य को ध्यान में रखकर आप आगे बढ़ेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। और आप अपने नज़रिए में थोड़ा सा बदलाव करके भी किसी काम को करेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आज आपको समायोजित हो, समायोजित हो, समायोजित होना चाहिए। आज काम और परिवार के बीच रस्साकसी में आप स्वयं को उलझा हुआ महसूस कर सकते हैं। तनाव मुक्त होकर के अपने काम को आप करते रहेंगे तो आपको सफलता मिलती रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के साथ अच्छे से व्यवहार आप कर पाएंगे, जिससे कि घर परिवार का वातावरण आपके लिए काफ़ी सुखमय रहेगा और अच्छे से आप समय व्यतीत कर पाएंगे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नौकरी व्यापार में आने वाली चुनौतियां आपको परेशान कर सकती है, लेकिन इन्हें आप आसानी से समझ करके न समझ करके अवसर समझें, जिन्हें हरा करके आप अपनी सफलता के मार्ग को प्रशस्त करने में कामयाब हो पाएंगे। यानी कोई अच्छा सा अवसर भी इनके बीच आपके लिए हो सकता है। किसी भी अवसर को आज गंवाना नहीं चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज उत्तम स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए आपको स्वच्छता, पवित्रता और खान पान पर नियंत्रण रखने की विशेष आवश्यकता रहेगी, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए तेल का दीपक जलावें। शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। एक काले वस्त्र में काले तिल, काले उड़द और थोड़ा सा लोहा रख करके अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धापूर्वक आरती उतारें। यथाशक्ति शनि देवता के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कैरियर के मामले में यह समय आपके लिए शानदार साबित होगा। आप उन गतिविधियों में लगे रहेंगे जो आपको सफलता और विकास की राह दिखाएगी। आप विभिन्न परियोजनाओं का नेतृत्व करने में भी सक्षम हो सकेंगे, इसलिए आप संगठन के लिए एक भरोसेमंद संसाधन साबित होंगे। आज कोई काम यदि आप घर पर करना चाहते हैं तो उसमें भी अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने आप को अस्त व्यस्त पाएंगे। ऐसी स्थिति में शांत रहें, नई चीज़ों को अपनी गति से आप चलने दें। आपके पास बहुत काम बकाया है, जैसी भी स्थिति हो आप यह सब काम प्रभावी तरीके से पूरा कर पाएंगे। दूसरों की भावना में आपको नहीं बहना चाहिए, अपने दिल की आपको सुनना चाहिए और सही राह आपको पकड़ना चाहिए, जिससे कि आप कार्यक्षेत्र में अच्छे विकास कर पाएँ। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के व्यवहार में क्रोध की अधिकता देखी जा सकती है। यदि आप उन्हें शांत करना चाहते हैं तो किसी प्रकार का बहसबाजी से आपको बचना होगा।
अपने दाम्पत्य जीवन में निखार लाने के लिए आपको इस समय अच्छे से प्रयत्न करना चाहिए और प्रेम पूर्वक व्यवहार आपको बनाए रखना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप व्यापार से संबंध रखते हैं तो ऐसी संभावना है कि अपने क्लाइंट से आपके मतभेद बढ़ सकते हैं। नए व्यापार को लेकर विवाद होना संभावित रहेगा। आपका आर्थिक बोझ कम होने की बजाय और वर्तमान में बढ़ सकता है, जिसलिए काम की गति को जिस प्रकार से चल रहा है उसी गति से आपको करना चाहिए और आत्मसंतुष्टि आपको बनाए रखना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो किसी छोटी मोटी समस्या के कारण आपको तनाव बढ़ सकता है, इसलिए तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। नियमित दिनचर्या का पालन करें, विशेष करके योग ध्यान को सम्मिलित करें, जिससे कि रोग प्रतिरोधक क्षमता आपकी बढ़ी रहे और शारीरिक स्वास्थ्य भी आपका बेहतर रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में आटे का तेल का दीपक जलावें। शनि देवता की प्रतिमा अथवा चित्र का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। काला वस्त्र और नीले पुष्प की माला उन्हें अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें। उपलब्ध हो जावे तो शमी पत्र 21 की मात्रा में चढ़ावें, नहीं तो नीला पुष्प उन्हें अवश्य अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके शनि देवता के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि एक अच्छा संपर्क क्षेत्र बनाने और लंबित गतिविधियों को पूरा करने की दिशा में काम करने के लिए यह समय आपके लिए काफी अच्छा है। आपका पारस-, पारस्परिक कौशल जबरदस्त रहेगा और आपके सहकर्मी और पर्यवेक्षक आपके काम के करने के जुनून से काफी प्रभावित रहेंगे, जिससे आपको प्रशंसा व सम्मान की प्राप्ति हो सकेगी। कार्य क्षेत्र में से धीमी गति से आपका चलेगा, लेकिन लाभ की गति आपके लिए काफी बेहतर रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। टीम बनाने के चक्कर में आपको नहीं रहना चाहिए। आप बड़े से बड़ा काम अपने स्तर पर दूसरों से ज़्यादा प्रभावी ढंग से कर पाएंगे। परिवार के लिए निश्चित आपका समय आज काम के भेंट चढ़ सकता है। कोशिश करें कि आप अपने संबंधों का निरादर नहीं करें, सभी को महत्व दें, क्योंकि इनकी संगति से ही आपको भागदौड़ वाले जीवन में सुकून की अनुभूति होगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो एक समय ऐसा भी रहेगा जब आप अपने संगी से और वह आपसे दूरी बना लेंगे। हालांकि यह दूरी आपके लिए ज़्यादा समय तक नहीं रहेगी। जहां विवाहित लोगों की हम बात करें तो जीवन में विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है, इसलिए किसी भी प्रकार की यदि गलतफहमी हो तो उसको दूर करना आपके लिए फायदे में रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप किसी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं वर्तमान में, वह प्रोजेक्ट अचानक से उच्च स्तर पर नामंजूर हो सकता है या आपके काम की गति धीमी हो सकती है, आर्थिक पक्ष आपका कमजोर हो सकता है। ऐसा होने पर आपका मन उदास हो सकता है, किंतु उदास होने के बजाय अपने काम को आप धैर्यपूर्वक करते रहें। जिस काम में आपको मन, आपका मन लगा रहे उसी काम को आप करते रहें तो उसमें अच्छी सफलता आपको मिल जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो शारीरिक स्वास्थ्य आपका पहले से बेहतर रहेगा, फिर भी आपको नियमित दिनचर्या व खान पान पर संयम बरतना चाहिए, जिससे कि उत्तम स्वास्थ्य का आनंद आप ले पाएं। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए तेल का दीपक आटे का जलावें। शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धापूर्वक पूजन कर लेवें। ऋतुफल मिठाई पंचमेवा का भोग उन्हें अर्पण करें और उपलब्ध हो जावे तो शमी पत्र ग्यारह की मात्रा में चढ़ावें और एक श्रीफल चढ़ावें। श्रीफल के ऊपर नीला पुष्प अवश्य रखें और कर्पूर से उनकी आरती उतार के शनि देवता के नाम मंत्रों का 108 बार बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। धन प्राप्ति के नए अवसर तलाशने और अपने व्यवसाय का विस्तार करने की आपकी इस समय इच्छा पूरी हो सकती है या कोई कार्य क्षेत्र की नई प्लानिंग आप कर सकते हैं। लाभदायक उद्यमों में निवेश करके अपने व्यवसाय को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए तैयार आपको रहना चाहिए। नेटवर्किंग मार्केट में आपको अच्छा लाभ के योग रहेंगे। आप कुछ दान और गतिविधियों में शामिल हो पाएंगे। दूसरों की मदद करने में भी काफी सक्षम आप रह सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी भी सहकर्मी या फिर कार्यस्थल पर किसी खास व्यक्ति से आपकी किसी प्रकार की समस्या हो सकती है। ऐसी स्थिति में आप कार्य क्षेत्र में किसी के साथ कोई खास लगाव नहीं रखें, ज़्यादा आशा नहीं रखें। अपने विरोधियों से सावधान रहें। आप अनचाही चीज़ों की खरीद करने के लिए लालायित हो सकते हैं। स्वयं पर नियंत्रण रखें, खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो घर का कोई सदस्य आपके दोनों के बीच झगड़े का कारण बन सकता है। ऐसे में आपको अपने जीवन साथी के साथ खोल करके बात करने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। समस्या का हल जरूर आपको मिलेगा। इससे घर का माहौल आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नए काम की तलाश कर रहे लोगों को अच्छा काम मिलने की संभावना रहेगी, लेकिन जो भी काम आप करें उसे आप अपनी संतुष्टि और मन के अनुसार करते रहें, चाहे घर में आप काम करें, जो आपके मन को, मन के बोझ को कम करें, उसी काम को करना आपके लिए काफ़ी हितकर रहेगा। जिस किसी काम को आप करें, धीमी गति से करते रहें, उसमें आपको अच्छी सफलता मिल जाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो परिवार में किसी सदस्य का स्वास्थ्य आपकी चिंता का कारण हो सकता है, इसलिए पारिवारिक सदस्यों के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें, अपने घर में स्वच्छता पवित्रता का ध्यान रखें और सभी नियमित दिनचर्या का पालन करें, जिससे कि शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट एवं बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में शनि देवता की प्रसन्नता के लिए तेल का दीपक आटे का जलावें। शनि देवता की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा यथाशक्ति पूजन कर लेवें और ऋतुफल मिठाई या गुड़ घी का नैवेद्य अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ावें और एक लोहे का टुकड़ा रखें, कर्पूर से श्रद्धापूर्वक उनकी आरती उतारें, यथाशक्ति शनि देवता के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।